Hello friends, welcome back to my YouTube channel let's learn PSIR। So friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही मस्त होंगे और काफ़ी बेहतरीन तरीके से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने स्टार्ट किया था फादर ऑफ इंडिविजुअलिज्म यानी कि Thomas Hobbes को पढ़ना, उनके बारे में समझना, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक उनके बायोग्राफी को काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर लिया। और आज हम लोग करने जा रहे हैं उनके one of the best concept, one of the best theory on role of scientific method in politics. So friends, be energetic and let's get started. चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम लोग role of scientific method in politics को समझना उनके दिए गए एक प्यारे से कोट के साथ। Words are the money of fools. Friends, ये जो कोट आप देख रहे हैं ये Thomas Hobbes के बुक the Leviathan से लिया गया है, जिसके माध्यम से वो बताना चाहते हैं, ये समझाना चाहते हैं कि जो वर्ड्स होते हैं, जो शब्द होते हैं, अक्सर लोग उसे गलत तरीके से यूज कर सकते हैं, या ये कह सकते हैं कि लोग उसे गलत कामों के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। और शब्दों के थ्रू लोग क्या करते हैं कि बड़े ही चालाकी से किसी को भी अपनी बातों में फंसा लेते हैं, ठीक है। और खास करके मतलब जो Thomas Hobbes है वो उन लोगों के बारे में कहना चाह रहे हैं, ठीक है, जिनके पास एजुकेशन का, साक्षरता की कमी होती है, यानी कि मूर्ख लोगों के बारे में वो कहना चाह रहे हैं। और Thomas Hobbes यहाँ पे ये क्या कहते हैं कि देखिए, जो वैसे मूर्ख होते हैं, जो वैसे मतलब अनएजुकेटेड पर्सन होते हैं, वो लोग शब्द में यानी कि वर्ड में और मनी में डिफरेंस नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और इसलिए वो लोग क्या होता है कि वो लोग पैसों के लिए जिस तरह से लोग कोई भी काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं, ठीक है, उसी प्रकार क्या होता है कि कभी कभी किसी के बातों में आकर के वो अपना काम करने लग जाते हैं, किन्हीं के बातों से इन्फ्लुएंस होकर के, परसुएड होकर के, ठीक है, बिना कोई तर्क वितर्क किए, बिना कोई डिबेट एंड डेलिब्रेशन के लोग किसी को फॉलो करने लग जाते हैं उनके बातों में आकर के, बजाय इसके कि वो अपने डेलिब्रेशन का यूज़ करें कि वो जो कर रहे हैं वो सही है या गलत है। जिस तरीके से मान लीजिए अगर वो कोई उसे पैसे देता है कुछ करने के लिए कि हम तुम्हें इतने मतलब कि रेंट देंगे, इतने लेबर देंगे, तुम ये काम करो, ठीक है, तो वो करता है। तो वही यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि लोग कभी कभी वर्ड्स को और पैसों के बीच में अंतर नहीं कर पाते हैं, और ऐसा अक्सर लोग वही लोग करते हैं जो मूर्ख होते हैं या जिनके पास साक्षरता की कमी होती है। Getting it? तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। और जैसा कि हम लोगों ने डिसाइड किया था कि हम लोग इस सीरीज को टोटल 10 पार्ट में कवर करने वाले हैं, हम लोग अभी कवर कर रहे हैं Thomas Hobbes के पूरे सीरीज को, जिसको हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में और काफ़ी वास्ट तरीके से डिवाइड किया है, ताकि हम लोग सारे टॉपिक को, सारे मतलब कॉन्सेप्ट को काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर पाए, काफ़ी अच्छे तरीके से अपना कॉन्सेप्ट डेवलप कर पाए। जिसमें कि हम लोगों ने फ्रेंड्स अभी तक उनका फर्स्ट पार्ट जो कि उनके इंट्रोडक्शन, उनके बायोग्राफी पे बेस्ड है, हम लोगों ने काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर लिया, काफ़ी अच्छे तरीके से हम लोगों ने देखा। और आज हम लोग करने जा रहे हैं इनका सेकेंड पार्ट, जो कि हम लोग, जिसमें कि हम लोगों ने ये देखेंगे कि आखिर Thomas Hobbes साइंटिफिक मेथड का किस तरीके से यूज करने बताते हैं, किसमें, पॉलिटिक्स में। आने वाली वीडियोज में हम लोग देखेंगे इनका क्या तो Hobbes on state and state of nature को हम लोग समझेंगे। फिर हम लोग देखेंगे कि हॉब्स मतलब कि यूटिलिटेरियनिज्म के बारे में क्या कहते हैं। फिर हम लोग ये भी देखेंगे कि हॉब्स ह्यूमन नेचर को लेकर के अपना का मतलब क्या पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। फिर हॉब्स मतलब कि जो हॉब्स है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में, जिनका जिन्होंने इनकी पहली बार नींव रखी थी, उस चीज़ों को हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में समझना है, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे कि जो Thomas Hobbes है वो सोवरेनिटी के बारे में क्या कहते हैं, फिर लिबर्टी के बारे में, फिर हम लोग ये देखेंगे कि हॉब्स जो पहले इंडिविजुअलिज्म थे वो कैसे एब्सोल्यूटिज्म में मतलब कि कन्वर्ट हो जाते हैं। फिर हम लोग लास्ट में इनके क्रिटिसिज्म वाले पार्ट को भी समझेंगे और इस तरीके से हम लोग इनके सारे कॉन्सेप्ट को, सारे थ्योरी को हम लोग काफ़ी डिटेल में कवर करने वाले हैं। Getting it? तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने इनका पिछला वीडियो यानी कि इनके इंट्रोडक्शन वाला वीडियो नहीं देखा हुआ, जाकर के आप लोग पहले पिछले वीडियोस को देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दिया गया है, ताकि आप लोग को ये वीडियो समझने में और भी ज़्यादा आसानी हो और सारे डॉट्स को आप लोग इजिली कनेक्ट कर पाओ। Getting it? तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं हम लोग Thomas Hobbes के कॉन्सेप्ट को पढ़ना, यानी कि साइंटिसिज्म इन पॉलिटिक्स को पढ़ना। Getting it? तो फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि हम लोगों को पता है, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियोस में देखा था कि जो Thomas Hobbes है वो एक साइंटिफिक टेम्परामेंट रखते हैं, ठीक है। वो साइंटिफिक मेथड को काफ़ी ज़्यादा वो प्रमोट करते हैं और इसीलिए वो क्या कहते हैं कि पॉलिटिक्स में भी मतलब कि साइंटिफिक का होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साइंस का रोल बहुत ही बड़ा उन्होंने बताया है कि इसमें पॉलिटिक्स में, और ख़ास करके जो इनका ये थ्योरी है साइंटिसिज्म इन पॉलिटिक्स करे, ये खास करके मॉडर्न टाइम में, मॉडर्न एरा में ये और भी ज़्यादा रेलिवेंस हो जाता है, क्योंकि जो मॉडर्न एरा है, जो मॉडर्न टाइम है, उसमें साइंस का बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट है, बहुत ही बड़ा रोल अभी के टाइम में रेलिवेंस रखता है। इसीलिए जो Thomas Hobbes का ये जो कॉन्ट्रीब्यूशन है साइंटिफिक मेथड को लेकर के पॉलिटिक्स में, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है और काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसके पूरी थ्योरी को, पूरे कॉन्सेप्ट को हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से काफ़ी डिटेल में समझते हैं। Got it? तो फ्रेंड्स देखिए, वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर में से सबसे पहला जो थिंकर है वो Thomas Hobbes है, जिन्होंने पहली बार मतलब कि साइंटिफिक मेथड का इन्वेंशन किया था। एक तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि हम लोग जो पॉलिटिक्स है, ठीक है, पॉलिटिक्स में भी हम लोग स्टडी कर सकते हैं साइंटिफिक मेथड के थ्रू। ये कहने वाले पहले इंसान, पहले फिलोसोफर, पहले थिंकर, पहले स्कॉलर कौन थे? तो वो Thomas Hobbes थे, जिन्होंने इनकी नींव रखी थी, जिन्होंने इनको इंट्रोड्यूस किया था कि हम लोग साइंटिफिक मेथड के थ्रू भी पॉलिटिक्स को प्रमोट कर सकते हैं, पॉलिटिक्स को रन कर सकते हैं। ये कहने वाले पहले पर्सन थे Thomas Hobbes. और इसीलिए फ्रेंड्स हम लोगों को ये भी दिखता है कि वो बहुत ही वो रैशनल तरीके अपनाते हैं कि इसके लिए वो एक्सप्लेन करने के लिए कि देखिए हम लोग सोसाइटी के लिए, हम लोग सोशल वर्क के लिए, हम लोग समाज के लिए और पॉलिटिकल डेवलपमेंट के लिए, यानी ठीक है, यानी कि किसके लिए हम लोग पॉलिटिक्स के डेवलपमेंट के लिए, समाज के डेवलपमेंट के लिए हम लोग किस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं, ये एक्सप्लेन करने वाले रैशनल तरीके से उन्होंने पहली बार अपने थ्योरी में इसे अटेम्प्ट किया था, अपने टाइम पीरियड में इसे अटेम्प्ट किया था और इन्होंने लोगों को बताया था कि देखिए हम लोग इस तरीके से क्या कर सकते हैं कि हम लोग साइंस को मतलब पॉलिटिक्स में अपने समाज के लिए यूज करके हम लोग मतलब काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो सकते हैं, हम लोग काफ़ी अच्छे तरीके से अपने पॉलिटिक्स को रन कर सकते हैं। और ये हमारा पॉलिटिक्स के रन करने के तरीके को, हमारा समाज में मतलब कि वेलफेयर लाने को, वेलफेयर स्टेट बनाने को और भी ज़्यादा ये हमारा मदद कर सकता है। कौन? जो अगर हम लोग साइंटिफिक मेथड को अपनाते हैं किसमें, अपने पॉलिटिक्स में, अपने गवर्नमेंट के फॉर्म में, ठीक है। और इसीलिए फ्रेंड्स हम लोगों को उनके कॉन्सेप्ट के थ्रू उनका जो नज़रिया है वो हम लोग को रिफ्लेक्ट होता हुआ दिखता है। और जहाँ पे वो ये कहते हैं कि देखिए ये बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है कि हम लोग अगर राजनीति में या समाज में अगर हम लोग साइंटिफिज्म का अगर हम लोग मतलब कि उसको यूज़ करके हम लोग अपना वर्क को अच्छे तरीके से रन करना चाहते हैं, तो पहले हम लोगों के लिए ये ज़रूरी है कि हम लोग पहले उस चीज़ को काफ़ी अच्छे तरीके से ऑब्जर्व करें, ठीक है। और कैसे हम लोग इस चीज़ को ऑब्जर्व कर सकते हैं और कैसे इस चीज़ को हम लोग अपने मतलब कि समाज के लिए, अपने राजनीति के लिए हम लोग उसको यूज़ में ला सकते हैं। और ये सारी बातें वो यूं ही नहीं कह रहे, बल्कि उन्होंने ये सारी बातों को खुद भी ऑब्जर्व किया है। और उन्होंने पहला क्या, देखिए उनका जो मेथड है वो ये कहता है कि वो पहले देखो कि अब जो भी आप कर रहे हो उसको पहले अच्छे तरीके से ऑब्जर्व करो, ठीक है, कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, आप उसको अच्छे तरीके से ऑब्जर्व करो, फिर उसे अंडरस्टैंड करो, ठीक है। अगर ऐसा हो रहा है तो इसके पीछे का कौन सा मतलब रूल है, ऐसा कौन सा लॉ है जो इसके पीछे लग रहा है जिसके कारण ये काम हो रहा है, ठीक है। आप उसको काफ़ी अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करो और इस तरीके से क्या होगा, जब आप सारी चीज़ों को अपने मतलब कि एक्सपीरियंस करोगे, खुद से ऑब्जर्व एंड अंडरस्टैंड करोगे, तो आप वहाँ पे कॉज एंड इफेक्ट मतलब रिलेशन स्टैब्लिश कर पाओगे। और उस तरीके से Thomas Hobbes भी एक्सप्लेन करते हैं अपने कॉन्सेप्ट को, अपने थ्योरी को मतलब एक्सप्लेन करते हैं कि देखिए जो मैंने ऑब्जर्व किया है, जो मैंने एक्सपीरियंस किया है, वो मेरा भी मतलब कि एक्सपीरियंस यही कहता है कि अगर आप मतलब इस चीज़ को पॉलिटिक्स में आने की, समाज के लिए, समाज के उत्थान के लिए, राजनीति के उत्थान के लिए, एक अच्छा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को इस्टेब्लिश करने के लिए स्टेट में अगर आप इसे यूज़ करना चाह रहे हैं तो ठीक है, तो इसका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पहलू क्या होगा, तो ये हुआ कि आप किसी भी चीज़ को मतलब कि इम्प्लीमेंट करने से पहले उसे ऑब्जर्व करें, अंडरस्टैंड करें, और इस तरीके से आप कॉज एंड इफेक्ट इस्टेब्लिश कर सकते हैं और इस तरीके से वो अपने कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करते हैं। Getting it? तो फ्रेंड्स हम लोग को यहाँ पे ये भी दिखता है कि जो Thomas Hobbes है वो ज्योमेट्रिकल मतलब कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था कि वो ज्योमेट्री से काफ़ी ज़्यादा वो प्रभावित रहते हैं, ठीक है, क्योंकि उन्होंने यूक्लिड से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित है, वो गैलीलियो से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित है, और इसीलिए वो जो अपने थ्योरी में यानी कि ज्योमेट्री का और फिजियोलॉजिकल इंसाइट्स भी रखते हैं, ठीक है। वहाँ पे वो फिजियोलॉजी का भी इंपॉर्टेंस बताते हैं, वो ज्योमेट्री का भी इंपॉर्टेंस बताते हैं कि वो मतलब कि स्टेट में किस तरीके से अपना इम्पैक्ट ला सकता है, किस तरीके से वो स्टेट को इम्पैक्ट कर सकता है। Getting it? और इतना ही नहीं फ्रेंड्स, देखिए जो Thomas Hobbes है वो अपने कॉन्सेप्ट के, अपने थ्योरी के फेवर में वो ये आर्गुमेंट देते हैं कि देखिए जो साइंटिफिज्म है वो हमारा आज का टाइम में ज़रूरत है, नीड है, रिक्वायरमेंट है, ठीक है, हमारा टाइम स्टेट के लिए। और ऐसा क्यों है? तो देखिए वो क्या कहते हैं कि ये जो टाइम है वो ये मॉडर्न पीरियड की ओर जा रहा है, ठीक है। अब ये मिडाइवल पीरियड नहीं रहेगा कि यहाँ पे आप सारे जो मतलब कल्चर है, जो रिलीजियस चीज़ें हैं, आप सिर्फ उसी की मतलब बेस्ट होकर के उसी के भरोसे आप रहो, ठीक है, ऐसा नहीं है। ये जो टाइम है, ये जो दौर है वो विज्ञान का है, ये साइंस का है। वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन आ रहा था, रेनेसां पीरियड चल रहा था, तो वही क्या कहते हैं कि देखिए ये साइंस का दौर है, इसीलिए आपको हर एक चीज़ को थोड़ा सा साइंटिफिक टेम्परामेंट रखना पड़ेगा। आप ऐसे हर किसी को मतलब कि जो आप देख रहे हैं उसी के बेसिस पे नहीं दे सकते, आपको थोड़ा सा साइंस का भी लॉजिक को अपनाना पड़ेगा, ये साइंस का दौर है, ठीक है। और वो ये भी कहते हैं कि देखिए कोई भी थ्योरी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है, नेचर में, जब तक कि उसमें एक साइंटिफिक नेचर में नहीं होगा, ठीक है। पहले क्या होता था कि देखिए अगर कोई मोनार्क है, वहाँ पे कोई राजा है या फिर कोई भी ऐसा इन्फ्लुएंशियल पर्सन है, वो अगर कुछ कह देता था तो लोग उसकी बातों को फॉलो करने लग जाते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे Thomas Hobbes क्या कह रहे हैं कि अब ऐसा नहीं है, अब ये मिडावलिज्म नहीं रह गया है, अब ये मॉडर्न पीरियड है, अब ये विज्ञान का समय है, विज्ञान का दौर है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी थ्योरी को बिल्कुल ऐसे ही एक्सेप्ट नहीं कर दिया जाएगा कि बस आप कह रहे हो इसीलिए हम एक्सेप्ट कर लें, ठीक है। वो तभी एक्सेप्ट किया जाएगा जब उसका नेचर साइंटिफिक होगा। उसका नेचर साइंटिफिक होने का क्या मतलब है, तो उनका मतलब यही है कि अगर उसके पीछे कोई ठोस कारण हो, उसके मतलब उसके साथ में उसके फेवर में कोई ऐसा प्रूफ हो जो उसको प्रूफ करता हो कि नहीं ये जो बात कह रहे हैं वो साइंटिफिकली करेक्ट है, ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है, वो रेलिवेंस अगर रखता होगा उस टाइम पीरियड के लिए, उस स्टेट के लिए, तो ही उसका रेलिवेंस होगा और तो ही उस थ्योरी को, उसके बात को एक्सेप्ट किया जाएगा। Getting it? और इसीलिए वो क्या कहते हैं कि देखिए ये सारा कुछ इसलिए जरूरी है, it was important because it was need of the time, ये समय का ज़रूरत है, ये इस समय की आवश्यकता है कि हम लोगों को साइंस को इनबिल्ट करना ही पड़ेगा, हम लोगों को साइंस को लाना ही पड़ेगा किसमें, पॉलिटिक्स के उत्थान के लिए, राजनीति के उत्थान के लिए, और राजनीति के मदद से ही समाज का भी हम लोग उत्थान कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। फिर हम लोगों को ये भी देखने को मिलता है कि देखिए जो Thomas Hobbes है उनका जो समझाने का तरीका है, उनका जो अपनाने का तरीका है, वो काफ़ी ज़्यादा सरल तरीका अपनाते हैं, ठीक है। और उन्होंने इस तरीके से एक्सप्लेन किया है कि देखिए वो जो है वो रिजोल्यूटिव कंपोजिट मेथड को यूज़ करते हैं किस चीज़ के लिए, तो वो साइंस में यूज़ करते हैं ताकि वो पॉलिटिक्स में उसे इम्प्लीमेंट कर सकें। देखिए रिजोल्यूटिव कंपोजिट मेथड का क्या मतलब होता है, तो उसका ये मतलब होता है कि देखिए अगर आप कुछ भी चीज़ करने जा रहे हो तो उसको पहले ऑब्जर्व करो, ठीक है। देखिए रिजोल्यूटिव कंपोजिट मेथड का जो सिंपलेस्ट मीनिंग होता है वो ये होता है कि आप किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से ऑब्जर्व करो और उसको ना मतलब कि फर्दर कई चीज़ों में डिवाइड कर दो, ठीक है। डिवाइड करने का मतलब ये नहीं कि उसे आप बांट दो, ठीक है। उसका कहने का मतलब ये कि देखिए मान लीजिए आप किसी को इम्प्लीमेंट करने जा रहे हो किसी पॉलिसी को अपने स्टेट में, ठीक है, तो आप ये देखो कि उनका कितने सारे स्टेक होल्डर है, उस चीज़ में मतलब ह्यूमन बींग्स का क्या रोल है, ह्यूमन ब्रेन किस तरीके से वर्क कर रहा है। अगर मान लीजिए आप डायरेक्टली किसी चीज़ को इम्पोज कर दोगे किसी के लोगों के ऊपर तो उनके लिबर्टी का हनन होगा, ठीक है। वो उस चीज़ को एक्सेप्ट करना नहीं चाहेगा और जब उसे खराब लगेगा, जब उसे बुरा लगेगा तो वो आपके खिलाफ रिवोल्ट भी कर सकता है, वो आपके खिलाफ कोई भी एक्शन लेने को तैयार रहेगा। इसीलिए आप लोग किसी भी चीज़ को डायरेक्टली इम्पोज मत किया करो, डायरेक्टली भी आप मतलब कि किसी पे थोपा मत करो, ठीक है। आप लोग रिजोल्यूटिव कंपोजिट मेथड को अपनाओ ताकि इसके थ्रू आप क्या करोगे कि आप काफ़ी अच्छे तरीके से उसे ऑब्जर्व कर पाओगे, सिंपलेस्ट तरीके में आप उसे डिवाइड कर दोगे और उस चीज़ों को जितने भी स्टेक होल्डर होंगे, स्टेक होल्डर का मतलब क्या होगा, जो कि जो लोग भी उससे प्रभावित होगा। मान लीजिए आप किसी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट कर रहे हो, उससे अगर ह्यूमन बींग्स प्रभावित होता है, उससे वहाँ पर रहने वाले सिटीजन प्रभावित हो रहे हैं, वहाँ पर नेचर प्रभावित हो रहा है, वहाँ का इन्वायरमेंट प्रभावित हो रहा है, ठीक है, तो आप उन सारे फैक्टर्स को देख करके उनके अकॉर्डिंग आप सारे वर्क को करोगे इसी का मतलब होता है रिजोल्यूटिव कंपोजिट मेथड, ठीक है, कि आप सारे चीज़ों को पहले ऑब्जर्व करो, उनके फिनोमेना को कैसे वो वर्क कर रहा है, फिर उसको आप डिवाइड कर दो काफ़ी सिंपल पार्ट में, ताकि आप उसे हर एक प्रॉब्लम को ईजिली और अलग अलग तरीके से सॉल्व कर पाओ, जिनका जो जरूरत है, जिनका जो नीड है, जिनका जो रिक्वायरमेंट है, उसको आप फुलफिल कर पाओ, ठीक है। और इस तरीके से क्या हुआ कि आप सारी प्रॉब्लम को काफ़ी अच्छे तरीके से कवर करके और काफ़ी अच्छे तरीके से सबका सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा सकते हो। Getting it? तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Thomas Hobbes का क्या मेथड है स्टडी, मतलब कि जो पॉलिटिक्स है उनका स्टडी के लिए, और किस तरीके से वो कहते हैं कि पॉलिटिक्स तो हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और कैसे हम लोगों को दिखता है कि जो Thomas Hobbes है वो मतलब कि इतना ज़्यादा प्रभावित हुए हैं किस चीज़ से, तो पॉलिटिक्स में साइंटिफिक मेथड को इम्प्लीमेंट करने के लिए इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस किस चीज़ से होते हैं, उस चीज़ को हम लोग समझते हैं। तो हम लोगों को पता है फ्रेंड्स कि जो Thomas Hobbes है वो काफ़ी अर्ली डेज में ही अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके थे, और ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद क्या होता है कि वो विलियम कैवेंडिश को एज ए ट्यूटर उसे पढ़ाते हैं, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियोस में इस चीज़ को काफ़ी अच्छे तरीके से कवर किया था। और हम लोगों ने ये भी देखा था कि जब वो विलियम कैवेंडिश के साथ जब पढ़ा रहे थे उसके घर में जाकर के, तो उनके साथ फिर वो एक इंग्लैंड का टूर किए थे, ठीक है, वो इंग्लिश टूर पे गए थे वहाँ पे, और उनके बीच में उन्होंने गैलीलियो से मिला, यूक्लिड से मिला, ठीक है, और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए किससे, गैलीलियो के मेथड से, यूक्लिड के मेथड से, और इसीलिए जो हॉब्स है वो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, ठीक है, कि गैलीलियो का जो थ्योरी ऑफ मोशन था उससे वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए थे, जो यूक्लिड का ज्योमेट्रिकल डिडक्शन मेथड था उससे भी काफ़ी ज़्यादा वो प्रभावित हुए थे, और इसीलिए हम लोगों को उनके कॉन्सेप्ट में, उनकी थ्योरी में गैलीलियो का कॉन्सेप्ट, यूक्लिड का ज्योमेट्री का कॉन्सेप्ट हम लोगों को रिफ्लेक्ट होता हुआ दिखता है। क्योंकि उस दौर में गैलीलियो ने बहुत ही बड़ा काम किया था। बड़ा काम क्या किया था, तो उन्होंने कॉपरनिकस को गलत प्रूव किया था, ठीक है। जो कॉपरनिकस ने जो थ्योरी दिया था कि देखिए अर्थ एक ही जगह पे रहता है और सन उसके अराउंड रिवॉल्व करता है, सब मतलब जो सन है वो अर्थ का रिवॉल्व करता है ना कि अर्थ, ठीक है। तो उसी को करेक्ट किया था किसने, गैलीलियो ने, कि नहीं कॉपरनिकस आप गलत कह रहे हो, सन कांस्टेंट रहता है, वो एक ही जगह पे रहता है, बजाय ये कि वो अर्थ उसके अराउंड रिवॉल्व करता है यूनिवर्स में, ठीक है। इस चीज को करेक्ट करने वाले कौन थे, गैलीलियो थे। और उसी बीच गैलीलियो मतलब किससे मिले थे, Thomas Hobbes से मिले थे, और इसीलिए उनसे वो काफी ज्यादा वो प्रभावित हुए थे। गैलीलियो ने और भी कई ज़्यादा कॉन्सेप्ट दिया, बहुत सारे उन्होंने प्रिंसिपल, बहुत सारा कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया है, ठीक है, जिसमें से ये था कि प्रिंसिपल ऑफ मैकेनिज्म इन्होंने दिया था, ठीक है, जिसमें कि गैलीलियो ने ये बताया था कि मोशन कितने तरीके के होते हैं, मोशन का क्या वर्क होता है, मोशन किस तरीके से वर्क करता है, ठीक है, और उसका क्या क्या टाइप हो सकता है, कितने तरीके हो सकते हैं, ये सारा मैकेनिज्म भी किसने दिया था, तो किसने, गैलीलियो ने ही दिया था, ठीक है। और जो उनका जो कॉन्सेप्ट था, उनका जो मतलब कि जो सोचने का क्षमता था ना, उनका जो फार साइटेडनेस था गैलीलियो का मैकेनिज्म का, उसे काफी ज्यादा प्रभावित थे कौन, Thomas Hobbes प्रभावित थे।
और इसीलिए क्या होता है फ्रेंड्स कि जो गैलीलियो का एक प्रोसेस था, ठीक है, गैलीलियो का एक प्रिंसिपल था गैलीलियो's मैकेनिस्टिक मॉडल, ठीक है, उस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए थे कौन, Thomas Hobbes, ठीक है। और इसीलिए उस चीज़ से प्रभावित होकर के Thomas Hobbes भी अपना कॉन्सेप्ट देते हैं, अपना थ्योरी देते हैं, ये बताते हुए कि देखिए जिस तरीके से गैलीलियो बताते हैं कि हमारा जो कॉन्सेप्ट है, हमारा जो नेचर है, हमारा जो यूनिवर्स है उसमें मोशन है, ठीक है, मोशन से चलता है, उसका जो मैकेनिस्टिक मॉडल है उस चीज़ से प्रभावित होकर के Thomas Hobbes ने भी मतलब कि ये एक्सप्लेन किया था कि जो हमारा जो ह्यूमन नेचर होता है, हमारा जो ह्यूमन बींग्स होता है, हमारा जो ब्रेन होता है, वो उस चीज़ को भी हम लोग मैकेनिक के तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है, और उसमें भी मोशन होता है। इसीलिए Thomas Hobbes ने भी इस चीज़ को काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया कि हमारा ह्यूमन ब्रेन किस तरीके से काम करता है, उसमें किस तरीके से मोशन वर्क करता है। और यहाँ पर हम लोगों को ये भी दिखता है कि देखिए जो मैकियावेली ने कॉन्सेप्ट दिया था ह्यूमन नेचर का, देखिए ह्यूमन नेचर के बारे में पहली बार मैकियावेली नहीं बताया था कि मतलब मैकियावेली ने पहली बार ह्यूमन नेचर को काफ़ी अच्छे तरीके से, वास्ट तरीके से उसे डिफाइन किया था, और उसी चीज़ को मतलब और भी अच्छे तरीके से उसी को थोड़ा सा और प्रमोट करते हुए, उसी को थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हुए Thomas Hobbes जो है वो साइंटिफिक और एनालिटिकल एक्सप्लेनेशन देते हैं कि इसमें जो मैकियावेली का कॉन्सेप्ट था ह्यूमन नेचर का, देखिए जो ह्यूमन नेचर था मैकियावेली के अकॉर्डिंग वो सही था, वो अपने टाइम के अकॉर्डिंग सही बोल रहे थे, क्योंकि उन्होंने उस तरीके का लोग देखा था कि जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सेल्फिश होते हैं, वो किस तरीके से सोचते हैं, ठीक है, उन्होंने सारे चीज़ों को काफ़ी डिटेल में बताया था। हम लोगों ने मैकियावेली की सीरीज को ऑलरेडी कवर कर लिया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा हो तो जाकर के पहले आप लोग मैकियावेली सीरीज को देख ले ताकि आप लोगों को और भी ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाए। और इसीलिए क्या होता है फ्रेंड्स कि जो मैकियावेली का जो कॉन्सेप्ट था ह्यूमन नेचर को, उसी को थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हुए Thomas Hobbes ने ये बताया कि हम लोग उसको, उस चीज़ को हम लोग किस तरीके से साइंटिफिक मेथड से समझ सकते हैं, किस तरीके से हम लोग साइंटिफिक एनालिटिकल एक्सप्लेनेशन के थ्रू ह्यूमन नेचर को समझ सकते हैं, जिसके कारण हम लोगों को क्या होगा कि ह्यूमन नेचर को और भी अच्छे तरीके से समझने में आसानी होगा। और यहाँ पे हम लोगों को बेसिक डिफरेंस क्या दिखता है मैकियावेली और Thomas Hobbes के बीच में कि जो मैकियावेली थे ना वो पॉलिटिक्स को सेपरेट करना चाहते हैं किसी चर्च से, ठीक है, लेकिन जो Thomas Hobbes है वो ये बताना चाहते हैं कि हम लोग पॉलिटिक्स को भी चर्च के साथ यूज करके किस तरीके से स्टेट को और अच्छे तरीके से रन कर सकते हैं। मतलब क्या हुआ, तो देखिए जो मैकियावेली है ना वो ये बताते हैं कि देखिए जो पॉलिटिक्स है वो और जो चर्च है ये दोनों को पूरी तरीके से वो सेपरेट कर देते हैं कि नहीं, दोनों को एक दूसरे काम में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। वहीं पे Thomas Hobbes ये कहते हैं कि जो चर्च है ना वो पॉलिटिक्स के काम आ सकता है और जो पॉलिटिक्स है वो चर्च के काम आ सकता है, दोनों को एक दूसरे के साथ मिल के चलना होगा और इससे क्या होगा कि स्टेट को हम लोग और अच्छे तरीके से गवर्न कर सकते हैं। Getting it? तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं हम लोग ये देखना कि गैलीलियो का जो कॉन्सेप्ट था मैकेनिक्स को लेकर के, वो मैकेनिक्स को किस तरीके से वो समझाते हैं और उस चीज़ से कैसे इन्फ्लुएंस होकर के Thomas Hobbes अपना कॉन्सेप्ट देते हैं। तो पहले हम लोग समझ लेते हैं कि गैलीलियो का कॉन्सेप्ट क्या था मैकेनिक्स को लेकर के। Getting it? तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हम लोगों ने एक फिगर को मतलब ऐसे रफ फिगर डायग्राम बनाया है यहाँ पे हम लोगों ने, जिसमें हम लोगों ने ये समझाने का कोशिश किया है कि यहाँ पे यूनिवर्स, मैटर और पार्टिकल का बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है। तो देखिए जो गैलीलियो का जो कॉन्सेप्ट था मैकेनिक्स का, उसमें वो ये कहते हैं कि देखिए जो यूनिवर्स है ना, यानी कि जो पूरा विश्व है वो किससे बना हुआ है, तो वो मैटर से बना हुआ है, ठीक है। और जबकि जो मैटर है वो बहुत सारे पार्टिकल से मिल करके बने हुए हैं। मैटर का मतलब क्या होता है? मैटर का मतलब आप लोगों को सभी पता, मतलब आप सभी लोगों को पता होगा कि anything which occupy space and have some mass is called क्या, मैटर, ठीक है। जो भी मतलब ऐसा सब्सटेंस, ऐसा एलिमेंट जिसके पास कुछ वजन हो, कुछ भार हो और कुछ वो मतलब क्षेत्र घेरता हो, कुछ स्पेस को वो कवर करता हो, वो मैटर कहलाता है, ठीक है। तो वही यहाँ पे गैलीलियो मतलब कि ये एक्सप्लेन करते हैं कि देखिए जो पूरा यूनिवर्स है, जो पूरा विश्व है ना, वो बहुत सारे मैटर से मिलकर के बना हुआ है, बहुत सारे मैटर से मिलकर बना हुआ है और बहुत सारा जो मैटर है वो बहुत सारे पार्टिकल्स से मिलकर बने हुए हैं, ठीक है। पार्टिकल्स में न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन जितने भी होते हैं वो सारे पार्टिकल्स से मिलकर के एक मैटर बनता है और मैटर से यूनिवर्स बनता है। Getting it? ये कॉन्सेप्ट किसका था? तो ये कॉन्सेप्ट गैलीलियो के मोशन का था, ठीक है। गैलीलियो जिस तरीके से वो समझाते हैं मैकेनिक्स किस तरीके से रन करता है, वो उसी चीज़ को यूज करते हैं कौन, Thomas Hobbes. और इसमें गैलीलियो क्या कहते हैं कि देखिए जो पार्टिकल्स होते हैं ना, स्टेट ऑफ मोशन में होते हैं, ठीक है, वो हमेशा मूव करते रहते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए जो गैलीलियो है उनके अकॉर्डिंग क्या है कि जो मोशन है ना वो मतलब कि वो हर एक मैटर से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। जो मैटर पार्टिकल होता है उसमें बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, न्यूट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है। तो उनका जो कहना था कि जो पार्टिकल्स होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन है, जो प्रोटॉन है, वो हमेशा मूव करते रहते हैं, ठीक है। वो हमेशा स्टेट ऑफ मोशन में होते हैं, वो कभी भी रुके हुए नहीं होते हैं, ठीक है। वो हमेशा स्टेट ऑफ मोशन में रहते हैं, हमेशा वो मूव करते रहते हैं। और ऐसा क्यों होता है? तो उनके अकॉर्डिंग ये कहना है कि देखिए ये ऐसा इसलिए हो रहा है, वो हमेशा स्टेट ऑफ मोशन में इसलिए रहता है क्योंकि उनका काम ही यही है कि वो हमेशा मूव करता रहेगा, ताकि वो उसके वजह से बाकी सारा वर्क मतलब कि चलता रहे, ठीक है। वहाँ पे वो ये कहते हैं कि देखिए जो मैटर है वो पूरा बॉडी है, ठीक है। जो मैटर है ना वो पूरा बॉडी है, लेकिन जो मोशन है, जिस तरीके से वो रन कर रहा है, मोशन में है, ठीक है, वो क्या है, तो वो एक एनर्जाइज्ड मास है, उसको एनर्जी प्रोवाइड करवा रहा है, उसको एनर्जी दे रहा है कि जिससे कारण क्या हो रहा है कि जो मैटर है ना, वो जो मैटर है वो एक बॉडी है। अगर मान लीजिए हमारा एक शरीर है, ठीक है, तो हम लोग बोल पा रहे हैं, हम लोग सारे काम को कर पाते हैं, तो हमारे अंदर बहुत सारे मतलब ऐसा मतलब प्रोसेस चल रहा है, हम लोगों को ऐसा एनर्जी मिलता है तब ना। तो वही यहाँ पे क्या कहना चाह रहे हैं कि हम लोग जो वर्क कर रहे हैं, हमारा जो मोशन है, हमारा मोशन एक एनर्जाइज्ड मास है, जो मैटर है वो एक बॉडी है और ये हमेशा मतलब कि स्टेट ऑफ मोशन में ही रहता है, क्योंकि इनका स्टेट ऑफ मोशन में रहना इनके लिए बाउंडेशन है, ठीक है। इनके लिए वो है कि वो हमेशा मतलब कि मोशन में ही रहेगा। और साथ ही साथ देखिए वो ये भी एक्सप्लेन करते हैं कि ऐसा क्यों होगा, तो वो क्या कहते हैं कि देखिए ये मैकेनिक्स का एक रूल है, एक प्रिंसिपल है कि जो मैटर होता है वो हमेशा मोशन में रहेगा, तब तक वो मोशन में रहेगा जब तक कि वो भी उसे एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, कब तक कि उसको कोई एक्सटर्नल स्टॉपेज, कोई ऐसा एक्सटर्नल जो रेसिस्टेंस ना मिले, ताकि उससे क्या होगा कि उसे रोक दे, ठीक है, उसे ऐसा कोई भी एनर्जाइज मास मिलेगा जिसके कारण उसे रेसिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, उसको रेसिस्टेंस मिलेगा, ठीक है, उसको रेसिस्टेंस अगर ऑफर होगा तभी क्या होगा कि कोई मैटर मतलब स्टेट ऑफ मोशन से रुक सकता है, वहां से कंट्रोल होकर के वो स्टेबल हो सकता है, ठीक है, वो स्टेट ऑफ मोशन को छोड़ सकता है। और ऐसा तभी पॉसिबल है जब कोई ऐसा एनर्जाइज्ड मास, ऐसा कोई रेसिस्टेंस ऑफर करेगा, कौन, उसी मैटर को कोई अदर मैटर के थ्रू। Getting it? और इस तरीके से गैलीलियो अपने कॉन्सेप्ट को डिफाइन करते हैं कि मैकेनिक्स वर्क कैसे करता है। तो उनको देखिए, उनको सिंपल तरीके से आप समझ लीजिए, जो गैलीलियो कहना चाह रहे हैं कि देखिए ये जो पूरा यूनिवर्स है वो मैटर से बना हुआ है, अब मैटर बहुत सारे पार्टिकल से बना हुआ है, ठीक है, और जो पार्टिकल्स होते हैं वो हमेशा स्टेट ऑफ मोशन में रहते हैं। स्टेट ऑफ मोशन में इसलिए रहते हैं क्योंकि उनका बाउंडेशन है, वो मतलब बाउंड है कि वो स्टेट ऑफ मोशन में ही रहेंगे तब तक, वो तब तक मोशन में रहना चाहते हैं जब तक कि सेम मैटर या फिर कोई अदर मैटर वो उसे रेसिस्टेंस प्रोवाइड ना करे, ऐसा कोई भी एनर्जाइज्ड मास, ठीक है, वो जब तक उसको कोई रेसिस्टेंस प्रोवाइड नहीं करेगा, कोई रेसिस्टेंस ऑफर नहीं करेगा, वो भी कब, इक्वल रेसिस्टेंस, ऐसा नहीं कि कम रेसिस्टेंस होगा। अगर मान लीजिए मुझे कोई धक्का मार रहा है और मैं धक्का मार रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई धीरे से धक्का मार रहा है तो मुझे तो धकेल के चलता जाएगा वो, लेकिन अगर जितना धक्का वो मार रहा है उतना ही फोर्स से हम भी धक्का मारेंगे तो हम लोग स्टेबल हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ना तो हम उसको धकेल पाएंगे ना तो वो हमें धकेल पाएगा। और इसी तरीके से वो एक्सप्लेन करते हैं गैलीलियो अपने मैकेनिक्स थ्योरी को कि देखिए हर एक मैटर मतलब मोशन में रहता है क्योंकि वो बाउंड है स्टेट ऑफ मोशन में रहने के लिए, और तब तक वो मतलब कि मोशन में रहेगा जब तक कि कोई अदर मैटर, कोई अदर पार्टिकल, कोई भी ऐसा एनर्जाइज्ड मास उसे कोई रेसिस्टेंस ऑफर ना करे। Getting it? तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Thomas Hobbes ह्यूमन नेचर को किस तरीके से डिस्क्राइब करते हैं साइंटिफिज्म को यूज करके, ठीक है, कि साइंटिफिक मेथड से किस तरीके से वो ह्यूमन नेचर को समझाना चाहते हैं। तो देखिए Thomas Hobbes यहाँ पे किस तरीके से एक्सप्लेन करते हैं, तो वो क्या कहते हैं कि देखिए जितने भी इंसान है, जितने भी इंडिविजुअल है, ठीक है, ह्यूमन बींग्स, उनका जो एक्शन है ना वो ह्यूमन बिहेवियर को डिसाइड करता है, ह्यूमन बिहेवियर के अकॉर्डिंग वो काम करता है। और जो किसी भी इंसान का जो ह्यूमन बिहेवियर होता है वो ह्यूमन बिहेवियर को कौन सेव करता है, तो उनका दिमाग, उनका वो ब्रेन, ह्यूमन ब्रेन उसको सेव करता है कि, और उनके ब्रेन के अकॉर्डिंग वो अपना बिहेवियर को डेवलप करता है, अपना एटीट्यूड को डेवलप करता है, उस तरीके से वो अपना सारा एक्ट, सारा कंडक्ट को करता है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या हुआ, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज हुआ ह्यूमन ब्रेन, ठीक है, यानी कि मानव का कोई भी जो दिमाग है, कोई भी जो इंसान का जो दिमाग है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, यानी कि सबसे मतलब कि जो मेजर रोल प्ले करता है किसी के इंसान के बिहेवियर को सेव करने में, किसी के एक्शन को सेव करने में, ठीक है। जैसा उनका दिमाग मतलब उनको कमांड देगा उसी तरह का उसका एक्शन होगा, उसी तरह का उसका कंडक्ट होगा, ठीक है। और जो Thomas Hobbes है वो बिलीव करते हैं, ऐसा उनका मानना है कि जिस तरह से यूनिवर्स आने जिस तरीके से गैलीलियो मतलब एक्सप्लेन करते हैं कि यूनिवर्स बना हुआ है मैटर से, पार्टिकल से, उसी तरीके से हॉब्स का भी बिलीव है। हॉब्स भी ये मानते हैं कि जो हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो दिमाग है ना, वो भी पार्टिकल से बना हुआ है, ठीक है। और हमारा जो दिमाग है वो पार्टिकल से बना हुआ है, तो जिस तरीके से यूनिवर्स में पार्टिकल मोशन में होता है, स्टेट ऑफ मोशन में, उसी तरीके से Thomas Hobbes भी ये कहते हैं कि देखिए हमारा ब्रेन भी पार्टिकल से बना हुआ है और हमारे ब्रेन में जो पार्टिकल्स है वो भी स्टेट ऑफ मोशन में ही रहते हैं और स्टेट ऑफ मोशन में ही वो रहना चाहते हैं तब तक जब तक कि कोई भी एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, ठीक है। ह्यूमन ब्रेन के लिए एक्सटर्नल फोर्स क्या हो सकता है, तो ह्यूमन ब्रेन के लिए एक्सटर्नल फोर्स हो सकता है तब जब वो स्लीप मोड में हो या कंप्लीटली वो डेड हो गया हो, ठीक है। और इसीलिए यहाँ पे ह्यूमन ब्रेन मतलब कि जो Thomas Hobbes है वो ह्यूमन ब्रेन को, ह्यूमन एक्शन को इस तरीके से वो डिफाइन करते हैं। वो क्या कहते हैं कि देखिए जो ह्यूमन एक्शन होता है वो जनरली दो तरह का होता है, जो भी काम करता है वो क्या हुआ, या तो वो इनवॉलेंट्री होगा या तो वो वॉलेंट्री होगा। Getting it? Involuntary work क्या होता है, देखिए तो Thomas Hobbes क्या कहते हैं कि इनवॉलेंट्री वर्क वो होता है, ठीक, जिसमें मानव का कोई भी कंट्रोल ना हो, ठीक है। लेकिन जो वॉलेंट्री वर्क होते हैं वो होता है कि जिसमें मानव का कंट्रोल हो, जैसे कि बोलना, चलना, किसी से बातें करना, कुछ कह देना, ठीक है, ये सब क्या है, ये वॉलेंट्री एक्शन है, ठीक है। लेकिन जो इनवॉलेंट्री एक्शन क्या होता है, जिसमें हमारा कोई भी कंट्रोल ना हो, जैसे कि हमारा सांस लेना, हम लोग कितना भी चाह लें अपने आप ही ब्रीदिंग होते रहता है, ठीक है, क्योंकि हमारा इस पर कोई भी कंट्रोल नहीं है। हम लोग चाहेंगे कि हम लोगों ने जो खाया वो डाइजेस्ट ना हो, तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम लोग का इसका कोई भी कंट्रोल नहीं हो। ये इनवॉलेंट्री वर्क है, हमारा जो एक्शन हो रहा है हमारा बॉडी के साथ ही, ये हमारा ही एक्शन है, लेकिन क्या है, ये इनवॉलेंट्री है। लेकिन वॉलेंट्री एक्शन क्या है कि हमें क्या कहना है, हमें किस तरीके से चलना है, हमें किस तरीके से बात करना है, ये वॉलेंट्री एक्शन है। तो वही ह्यूमन मतलब कि Thomas Hobbes क्या कह सकते हैं कि ह्यूमन एक्शन दो तरीके का होता है, एक इनवॉलेंट्री होता है, एक वॉलेंट्री वर्क होता है। Getting it? तो देखिए फ्रेंड्स, जो Thomas Hobbes है वो इन्हीं दो टाइप को यूज करके वो क्या कहते हैं कि जो मतलब कि जो पॉलिटिक्स है, ठीक है, जो राजनीति है, वो वॉलेंट्री पार्ट है, ठीक है, वो वॉलेंट्री एक्शन है किसका, एक ह्यूमन बींग्स का। और ये किस पर डिपेंडेंट रहता है, तो उनकी ये साइकोलॉजिकल परसेप्शन पर डिपेंड करता है कि एक जो इंसान है, कोई भी इंडिविजुअल, वो किसी के लिए क्या अपना साइकोलॉजिकल परसेप्शन रखता है, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग जो सोच रखेगा उसके अकॉर्डिंग उसका एक्शन डिराइव होता है और उस तरीके से वो अपना वर्क करता है, ठीक है, उस तरीके से उसका जो ह्यूमन ब्रेन होता है वो काम करता है। और ये कब काम करेगा, देखिए जो ह्यूमन ब्रेन है ना वो सेंसेशन के थ्रू सोचता है, ठीक है, जिस तरीके से वो सोचना चाहेगा उस तरीके से उसका सेंसेशन होगा और उस तरीके से उसका जो ह्यूमन ब्रेन है वो मोशन में आएगा। Getting it? और उससे क्या होगा कि देखिए हमारा ब्रेन जिस तरीके से सेंसेशन क्रिएट करेगा, ठीक है, जिस तरीके से हमारा मोशन चलेगा, जिस तरीके से हम लोग सोचेंगे, जिस तरीके से हम लोग अपना आइडियोलॉजिकल यानी कि अपना जो साइकोलॉजिकल परसेप्शन रखेंगे किसी के लिए, और उससे क्या होगा कि हमारा जो ब्रेन है ना वो एक सिग्नल देगा, ठीक है, एक असाइन करेगा, और जिससे ब्रेन अच्छा या बुरा के नाम से बताता है कि अगर मान लीजिए हमारे कुछ फेवर में हुआ या कुछ हमें अच्छा फील करवाया तो हमारा ब्रेन क्या करेगा कि नहीं ये हमारे लिए अच्छा है। जबकि अगर मान लीजिए हमारे साथ कुछ ऐसा गलत होता है, कुछ हमें गलत एक्सपीरियंस होता है, हमारे साथ कुछ गलत फील होता है, तो हम लोग क्या कहते हैं कि नहीं ये बुरा है। ये कौन कह रहा है, तो बेसिकली ये ह्यूमन ब्रेन कहता है। Getting it? तो देखिए बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि जो Thomas Hobbes है वो गैलीलियो से इन तरह से इन्फ्लुएंस है कि वो पूरे मैकेनिक्स की थ्योरी को ह्यूमन ब्रेन में लागू कर देते हैं कि नहीं, जिस तरीके से यूनिवर्स में पार्टिकल्स का रोल होता है उसी तरीके से हमारे ब्रेन में भी पार्टिकल्स का रोल होता है, हम लोग उस तरीके से सोचते हैं वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री एक्शन में, ठीक है।
हमारा ब्रेन सेंसेशन के थ्रू क्या करता है कि गुड इफेक्ट और बैड इफेक्ट को क्रिएट करता है, जिस तरीके से हमारा ब्रेन उस पर कमांड देता है। Getting it? तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि और क्या क्या कॉन्सेप्ट देते हैं ह्यूमन ब्रेन के बारे में, ह्यूमन नेचर के बारे में Thomas Hobbes. Getting it? तो देखिए फ्रेंड्स, जो Thomas Hobbes है ना वो एक मटेरियलिस्टिक मेटाफिजिक्स आर्गुमेंट देते हैं किस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए, तो ह्यूमन रियलिटी को एक्सप्लेन करने के लिए। मटेरियलिस्टिक मेटाफिजिक्स आर्गुमेंट का मतलब क्या हुआ? तो देखिए जो Thomas Hobbes है ना वो ये कहते हैं कि जनरली जो ह्यूमन होते हैं वो मटेरियलिस्टिक होते हैं, ठीक है। उन्हें मटेरियलिस्टिक चीज़ें का पोजीशन करना, किसी चीज़ को मतलब अपने पास और भी ज़्यादा ग्रहण करना कि मेरे पास ये भी हो, मेरे पास वो भी हो, इस तरीके का जो कॉन्सेप्ट होता है, इस तरीके का जो मतलब कि जो आइडियोलॉजी होता है ना, उसको बोलते हैं मटेरियलिस्टिक मेटाफिजिक्स आर्गुमेंट, ठीक है। और ऐसा वो क्यों कह रहे हैं? तो देखिए बेसिकली इसलिए कह रहे हैं क्योंकि Thomas Hobbes क्या कहते हैं कि देखिए जो मैन है, जो इंडिविजुअल है ना, वो क्रिएशन ऑफ नेचर है, ठीक है, वो नेचर का क्रिएशन है। और जो देखिए जो जितने भी नेचर का क्रिएशन होता है ना, उनका कोई भी मतलब फाइनल एंड नहीं होता। वो जो भी करता है ना तो उनको मन करता है कि थोड़ा हम और करें। अगर मान लीजिए उसको कुछ आप दोगे तो मन करेगा मुझे कुछ और मिल जाता है, ठीक है। तो इसीलिए वो क्या कह रहे हैं कि इनका कोई भी फाइनल एंड नहीं होता जहाँ पे कोई भी इंसान मतलब रेस्ट कर सकता है, स्थिर हो सकता है कि नहीं अब हमारा बहुत कुछ मिल गया, अब हमें कुछ भी नहीं चाहिए, ऐसा कोई भी पोजीशन नहीं आएगा। जब आप उसे एक चीज़ को पूरा करोगे तो उनका दूसरा डिजायर वहां से स्टार्ट हो जाता है। और इसीलिए वो कहते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग होता है, जो ह्यूमन का रियलिटी है, वो मटेरियलिस्टिक है, ठीक है। और हमें उस चीज़ से देखना होगा, उस तरीके से हमें सोचना होगा। Getting it? कि देखिए ये कहीं ना कहीं रियलिटी भी होता है कि अगर हमारे पास कोई भी एक अचीवमेंट मिलता है ना, अगर कोई भी हमारा कोई भी एक ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, अगर हम लोग उस चीज़ को अचीव कर लेते हैं तो वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट होता है, वो एंडिंग पॉइंट नहीं होता है, वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट होता है किसी नए अचीवमेंट का, किसी दूसरी अचीवमेंट का हमारा वो स्टार्टिंग पॉइंट होता है। Getting it? तो देखिए यहाँ पे इसको तो बताएं कि कैसे हमारा दिमाग जो होता है वो मेटलिस्टिक होता है, लेकिन साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि देखिए जो मतलब कि जो मोशन होता है, वो स्टेट ऑफ मोशन होता है, वो कंटिन्यू होता है तब तक के लिए जब तक हम लोग कोई भी इंसान जीवित होता है, जब तक वो अलाइव होता है तब तक वो हमेशा कंटिन्यू रहता है, तब तक उनका मोशन चालू ही रहता है, ठीक है। लेकिन ये कब होता है, स्लो डाउन होता है? तो Thomas Hobbes ये भी कहते हैं कि ये इनका स्लो डाउन होने का भी प्रोसेस आता है, लेकिन तब जब इंसान सो जाए, ठीक है, जब वो नींद में हो या तो वो कम्प्लीटली डेड हो जाए, तभी इनका जो मोशन होता है, ब्रेन का जो स्टेट ऑफ मोशन होता है वो रुक सकता है या स्लो डाउन हो सकता है। Getting it? और इस चीज़ को समझाने के लिए उन्होंने दो चीज़ों का यूज किया था। तो देखिए क्या कहते हैं कि जो हमारा जो ह्यूमन ब्रेन होता है वो बेसिकली दो मोशन पे वर्क करता है, एक होता है इंक्लिनेशन, दूसरा होता है एवर्सन, ठीक है। इंक्लिनेशन का मतलब क्या होता है? देखिए इंक्लिनेशन का मतलब वो होता है जो जिस चीज़ को हमारा मतलब देखिए मान लीजिए हमें कोई चीज़ प्लेजर दे रहा है, हमें जो चीज़ सुख दे रहा है, हम लोग उस चीज़ की ओर भागेंगे, यानी कि एक तरह से बोल सकते हैं अट्रैक्शन, ठीक है। जो चीज़ हमें अट्रैक्ट करेगा, जो चीज़ हमें प्लेजर देगा, वो उनको कहते हैं इंक्लिनेशन, ठीक है। दूसरा होता है एवर्जन। एवर्जन क्या होता है? जो हमें दर्द देता है, जो हमें पेन देता है, जो हमें कष्ट देता है, ठीक है, हम लोग उससे दूर होना चाहते हैं, ठीक है, हम लोग वहां से भागना चाहते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, एवर्सन। तो बेसिकली Thomas Hobbes क्या कह रहे हैं कि जो ह्यूमन ब्रेन होता है, इनका जो मोशन होता है वो बेसिकली दो तरीके से वर्क करता है, या तो किसी के नजदीक जाना चाहता है या तो किसी से वो दूर होना चाहता है। Getting it?
जो उसे प्लेजर देगा, जो उसे सुख देगा इंसान को, उसकी तरफ वो अट्रैक्ट होगा, जो उन्हें पेन देगा, जो उन्हें कष्ट देगा, वहां से इंसान दूर भागना चाहता है, ठीक है। और इसीलिए हॉब्स क्या कहते हैं कि आप लोगों को अगर इस तरीके का ह्यूमन नेचर है, इस तरीके का अगर हम लोगों की सोसाइटी में इस तरीके का ह्यूमन नेचर रह रहे हैं, ठीक है, जिनका कोई भी फाइनल एंड नहीं है, जिनका डिजायर का कोई एंड नहीं है, वो हमेशा कुछ नया चाहता है। जहाँ पे अगर मान लीजिए कुछ उन लोगों को मिल भी जाए तो वहाँ से वो कुछ नई चीज़ों की तमन्ना करते हैं, नई चीज़ों की वो कामना रखते हैं। तो ऐसे चीज़ों में हम लोगों को क्या होगा कि एक ऐसा समाज बन जाएगा, एक ऐसा सोसाइटी बन जाएगा जहाँ पे किसी भी चीज़ों का सिक्योरिटी नहीं रहेगा और हर लोग चाहेगा कि सारा कुछ मुझे मिल जाए, ठीक है, किसी और के पास कुछ रहे ना रहे, मेरे पास सब कुछ रहे, इस तरीके का हमारा समाज बन जाएगा। और इसीलिए यहाँ पे Thomas Hobbes क्या कहते हैं कि हमें एक ऐसा एक्सटर्नल फोर्स चाहिए, हमें एक ऐसा अथॉरिटी चाहिए, हम लोगों को ऐसा ही एक अथॉरिटी का नीड है, रिक्वायरमेंट है, जो इन सारे चीज़ों को कंट्रोल कर सके, इन सारे मोशन को कंट्रोल कर सके, एक्सटर्नल फोर्स को काम कर सके, ठीक है। और यहाँ पे क्या कहते हैं कि एक्सटर्नल फोर्स का काम कौन करेगा, तो वो एक्सटर्नल फोर्स का काम स्टेट करेगा, राज्य करेगा, ठीक है। जैसा कि हम लोगों को Galileo Concept में समझा था क्या कि जो मतलब कि पैटर्न होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं, वो तभी रुकते हैं, वो तभी कंट्रोल हो सकते हैं जब कोई अदर कोई मैटर, कोई अदर पार्टिकल उन्हें एक्सटर्नल फोर्स दे, ठीक है, कोई अदर मतलब कि अदर एक्सटर्नल फोर्स लगाएगा कोई अदर मैटर, तभी वो स्टेबल हो सकता है, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पे Thomas Hobbes क्या कहते हैं कि जो हमारा ह्यूमन ब्रेन होता है, जो हमारा ह्यूमन ब्रेन का जो मोशन होता है, वो तभी कंट्रोल हो सकता है जब ऐसा अथॉरिटी हो जो हम लोगों को कंट्रोल कर सके। और वैसा अथॉरिटी कौन होगा, तो वैसा अथॉरिटी स्टेट ही हो सकता है, राज्य ही हो सकता है, जिसके पास अल्टीमेट पावर होगा हर एक चीज़ों को कंट्रोल करने का। Getting it? तो I hope friends आपको आज का ये वीडियो काफ़ी पसंद आया हो। हम लोगों ने आज की वीडियो में काफ़ी अच्छे तरीके से देखा कि वो किस तरीके से मतलब कि गैलीलियो से प्रभावित होते हैं, और गैलीलियो के साथ साथ वो यूक्लिड से आने की ज्योमेट्री से भी काफ़ी ज़्यादा वो प्रभावित होते हैं, और उन्होंने किस तरीके से उन्होंने उनके कॉन्सेप्ट को अपने थ्योरी के लिए यूज़ किया, अपने थ्योरी को उन्होंने डेवलप करने में उन्हें यूज़ किया, और किस तरीके से उन्होंने उस चीज़ को यूज़ करके बताया ह्यूमन नेचर किस तरीके से वर्क करता है। Getting it? तो I hope friends आपको आज का वीडियो काफ़ी पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाले सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, thank you, bye bye.